हालहे में एक गॉजिस आक्ट्रिस दिपका पदकोन पहुंची सिध्धी विनायक मंदर बपा का आशिरवाद लेने वो भी अपनी फिल्म छपाक के लिए मान्यता ये है कि जो भी सिध्धी विनायक मंदर जाकर भगवान के सामने हाथ जोड़ता है और उनसे जो भी मनत मांगता है वो पूरी होती है और क्योंकि दिपका पदकोन अपनी आने वाली फिल्म छपाक की सफल्था के लिए वहाँ पहुंची थी लगता है कि बपा का आशिरवाद उन्हें मिल गया क्योंकि फिल्म इतनी सारी कॉंट्रुवर्सी से घिरे रहने के बाद भी काफी अच्छा पफॉर्म कर रही है दिपका पदकोन ने ना सिर्फ फिल्म छपाक में लीड कैनेक्टर ने भाया है बलकि इस फिल्म को प्रेड्यूस भी किया है हाल ही में उनके JNU पहुंचने पर इस फिल्म को लेकर काफी नेगेटिव कॉंट्रुवर्सी हुई थी जिसके चलते काफी सारे फान्स और ओडियंस के लोगों ने इस फिल्म की टिकेट को कैंसल भी किया और दिपका की कोई भी फिल्म को ना देखने की बाद भी की लेकिन इन सभी नेगेटिव कॉंट्रुवर्सी के बावजूद दिपका की फिल्म थेटर्स में काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है तो इसका मतलब तो साफ है कि दिपका पदुकोन को सिंधी विनायक में जाकर बपा का आशिरवाद मिल ही कया आपका क्या कहना है कबेंट केजे और ऐसे ही खबरों के लिए सिब्सक्राइब करें हमारा चानल